दोस्तो हमारे पास आज एक पंखा है किस्टमर का कहना है यह पांखा रात में चलते चलते साउंड दे रहा था और यह गर्म तो दोस्तों जो मैंने इसको घुमा के देखा तो सच में यह पंखा बिल्कुल जाना तो कस्टमर ने कहा कि इसके बैरिंग चेंज कर दीजी तो मैंने सोचा कि यह बैरिंग तो चेंज कर नहीं है तो मैं क्यों ना इसके उपर एक वीडियो बनाके मैं अपने वीवर्स को भी तो दोस्तों आज की वीडियो में हम इसे पंखे का बैरिंग चेंज करेंगे और आप भी घर बैठे असानी से बैरिंग चेंज कर सकते हैं अगर आप इस वीडियो को प्रोपर वोच करेंगे तो चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ वीडियो में जाने से पहले दोस्तों म हमारी आने वाली लेटिस्ट वीडियो की जानकारी आपको कि तक पहुंचे सबसे पहले तो दोस्तों ना देर करते हुए चलते हैं आप वीडियों में तो दोस्तों हम आच चुके अपने workshop टेबल की और आप देख सकते हैं तो सबसे पहले से खोलने के लिए हम इसके connectर को निकालेंगे तार्य थे हमने औरेटी पहले निकाल चुके हैं दोस्तों तो इसकी capacitor को भी मैंने खोल दिया था यह हमने कर दिया अलब इसके तीन नट है दो तो दोस्तों हमने नट देखे फूर लिए अभी हैंबर की मतद से इसको ठोकेंगे तो निकल जाएगा नहीं दोस्तों ऐसा कभी निकारना इसको हैंबर नहीं मारना रिजन के हैंबर मारोगे तो इसकी मोटर जड़ जाएगी यह देखे इसके कोलर बनी हुई है दोस्तों तो इसके कोलर को निकालने के लिए हम क्या करेंगे इसको पहले वाइस मतल जिसको बोलते हैं वांक वांक में इसको कसेंगे की देखे दोस्तों पंक्का को हमने इस 22 में कसलिये अभी यह जो कोलर रहे इस कोलर पर चोट मारेंगे तो यह पज़गे ऑफ क्रोपन निकल जाए जाएंगे देखे मिर पास तो यह बिलकुल जाम हो गहाए तो इस पैरिंग को भी हम निकालेंगे और इसके अंदर नाया फिट करीध कि उस्फसे पेहले कि अब बारी से मोटर को निकानने के backwards तो उससे पहले क्या करेंगे हम ये कि यह जो लीड है यह लीड को होल में से उपर ले वाले होल में एक एक करके निकालना है कि मैंने को इसको निकालने के लिए एक कोपर तार का टुकड़ा लिया है इसको पहले इसके अंदर से असे निकालेंगे होल से आसे निकालने के वाद एक तार को इसके साथ जोइंट कर लिए तो बहुत ही ध्यान से निकालना दोस्तों कई बर तार क्या था ब्रेक हो जाती है या अंदर रहे जाती है तार हाड हो जाती है काफी टाइम के बाद ही जल्दवाजी नहीं करनी हैं जा अगल आप नहीं हो तो देखिए तार निकल गई एक एक करके ऐसे ही सभी तारे निकालनी है तो हमने देख सकते दोस्तों तीनों तारों को इस होल में से उपर निकाल लिए दोस्तों अब बारी है इसको निकालने के उससे पहले किया है इसको निकालने के लिए क्या करेंगे इसको निकालने के लिए मोटर को वाइस के अंदर कस देंगे पहले पूरी वोड़ी को उसके बाद एक ऐसे शाफ्ट लेनी दोस्तों और एक हैंपर की मदद से इसको चोट मारें अंदर वाली से चोट ध्यान से मारने पड़ते कहीं वाइनिंग नकड़िये दोस्तों देखें निकल गया हुआ कि दिखाना चाहूंगा मोटर तो बिल्कुल साफ लग रही है दोस्तों बिल्कुल साफ है दोस्तों इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है यह देखिए बिल्कुल ओके मोटर थोड़ा इसको क्लीन करना पड़ेगा क्योंकि इसमें जर्ड लग गई है ऑफ इसके अन्दर कि वोड़ी का बेरिंग जो बिल्कुल जान में दोस्तों तो दोस्तों फटाफवाट से दूना वेरिंग निकाल ले तो गाल्ण भूगी गई वेला एक लास वेशिए देखिए दोस्ते हुमारे पास एक एक बैरिंग पूल रहा है तो बैरिंग को निकान भी के लिए तो में आपके थाप लेता हम इससे बैरिंग कसम चाहते है यह वाला क्या पर जो इसके इंडर जाएगा परें और इसके इंडर अब जो इसको फोल विप्रो आगे है अब यह विचे बीखने पर जोगा है अब इसके बार करना है यह ना पकत करना है अब यह अब जश्टे बद यह आप शलाई ने चुब होती है ज़िए ने ने पर जोट गलान कारां साल ग़ाऊ जाता है यह ने ने फोपर तुपर गढ़ाया दो गरेंग काना है ऐसे गरेंग करेंग तो आइसे इसे इसके इसके भी हम गरेंग काने जाए अब जाटते हैं हमें दोना वेली तो निसाइब करना पड़ेगा अब जाटते हैं इसको फटा-फट से हमको क्लीन करना पड़ेगा अच्छे से क्लीन कीजिए लोगत दवाजी करने के को जोड़ेगा में अच्छे से करने देखे दोनों दोनों बेलेंगों को हमके अच्छे से बठा दिया और बारी किया है इसको यह उसका कंप्रेंट हो अब इसको तोड़ा साफ करें बिदूरा रहें है रेगमार कि मुदटें को करनेंगे जो जार बगारा लगी और पाफ हो जाएगी दोपको अप्टे से पाफ अपने अच्कों अच्छे क्या बाव उबरा हुआ होगा था बेड़ गया रहे लिए अब रसके मज़ेसे स्केशाफ बखेंगे इसका दो साम कम्प्लीट होगे अब इसको उपर थोड़ा थोड़ा देखिए जर लग दिया है तो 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 यह बहुत साफधानी से करना पड़ता है उसको हलके हलके हाथ दो करना है जर लगी हो प्रीन होए है ध्यान से करिएगा तो तो कहीं उपर अगर लग देए मोटर से तो गया आई प्रीन कर लिया है तो बहुत भी साफधान से करना बता है तो तो हमने इस मोटर को भी प्रॉप्र क्रीन कर लिए आपधान हो जब सकते होए है अवतान है ? यूपने तो धिए नगे तो प्रीन करना है नगे भी स्ब्सक्रीन करें पैंपर लिए सील प्रों प्रीन कर्णा प्रीन पाद़ प्रीन और डिए थे प्यूँड़क्ट आगज सुटेए इस पहुआ नो नहीं होता है बहुत जरूरी होता है लगाने के लिए अर्ग इसको बाक्षा करेंगे इसको बाओने के लिए अब मोटर के पेच लगाएंगे दोस्ते के वोड़्स में कि कि में अच्छे तरक कुंद लेंगे नाटको वड़ी में देखिए फ्री हो गया दोस्तों बहुत अच्छा से फिटिंग हो गया फिटिंग आगर आपने करने थे प्रोपर तरीके से करने दोस्तों एक भी कदम आपने गलत उठाया तो आपकी मोटर जा सकती है तो कोई जल्दवाजी नहीं करनी जैसे मैं are Fin encontrar Consviator को जासे सबूस्वान करने तो दोस्तों कोई साउंड नहीं है इसका विल्कूल बहुत अच्छे से टरन कर रही है तो वीडियो मेंammenिया था दोस्तों कि बैरेको काश़्पर तरीके ज़्वीडियो अच्छी लगया तो एक लाइक तो बनते ही है दो और इस व झाल झाल